उत्तराखंड के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण जमरानी बाँध परियोजना को केंद्रीय कैबिनेट की आर्थिक मामलों की समिति ने अपनी मंजूरी प्रदान कर दी है। इसके लिए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताते हुए कहा कि इस बाँध परियोजना के निर्माण का रास्ता साफ़ होने से हल्द्वानी व आसपास के क्षेत्र में पेयजल एवं सिंचाई की समस्या का हल होगा। उत्तराखंड के जनपद नैनीताल में काठगोदाम से 10 किलोमीटर अपस्ट्रीम में गौला नदी पर जमरानी बाँध का निर्माण प्रस्तावित है। परियोजना से लगभग एक लाख पचास हज़ार हेक्टेयर कृषि योग्य क्षेत्र सिंचाई सुविधा से लाभान्वित होगा। साथ ही हल्द्वानी शहर को वार्षिक बयालीस एमसीएम पेयजल उपलब्ध कराए जाने तथा तिरसठ मिलियन यूनिट जल विद्युत उत्पादन का प्रावधान है। विदित हो कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत जमरानी बाँध परियोजना के वित्त पोषण हेतु निवेश स्वीकृति एवं जल शक्ति मंत्रालय की स्क्रीनिंग कमेटी के द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई थी। उक्त स्वीकृतियों के उपरांत पब्लिक इन्वेस्टमेंट बोर्ड वित्त मंत्रालय भारत सरकार को वित्तीय स्वीकृति हेतु जल शक्ति मंत्रालय द्वारा प्रस्ताव प्रेषित किया गया था। प्रस्ताव पर वित्त मंत्रालय द्वारा इसी वर्ष मार्च माह में आयोजित पीआईबी की बैठक में सहमति व्यक्त की गई। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी विगत दिनों में प्रधानमंत्री के साथ हुई बैठकों में जमरानी बाँध की स्वीकृति का अनुरोध लगातार करते रहे हैं। अब योजना को मंजूरी प्रदान कर दी है, जिसके बाद पेयजल सहित सिंचाई समस्याओं को लोगों को आने वाले दिनों में राहत मिलना तय है। लंबे समय से अटकी थी परियोजना, सीएम धामी के प्रयासों ने लाया रंग। वर्ष 1975 से वित्त पोषण के अभाव में परियोजना का निर्माण प्रारंभ नहीं हो सका था, परंतु मुख्यमंत्री धामी के सतत प्रयासों के फलस्वरूप जमरानी बाँध परियोजना को स्वीकृति प्रदान की गई है। दरअसल मुख्यमंत्री धामी इस अति महत्वपूर्ण परियोजना की स्वीकृति के लिए प्रधानमंत्री के साथ हुई बैठकों में लगातार अनुरोध करते रहे हैं।
आज केंद्र की आर्थिक मामलों की समिति ने जमरानी बाँध के निर्माण का रास्ता साफ कर दिया है, अपनी स्वीकृति प्रदान करके। लंबे समय से 1975 से जमरानी बाँध की मांग थी जो किसी न किसी कारण से लटकती जा रही थी और हमने देखा है कि इस देश में लंबे समय से जो मांगे रही हैं उन सबका निवारण हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। उनकी सरकार में, उनके नेतृत्व में जमरानी बाँध बनेगा, जिससे हल्द्वानी की वर्षों पुरानी पेयजल की समस्या का भी समाधान होगा। डेढ़ लाख हेक्टेयर भूमि इससे सिंचाई सिंचित होगी और तिरसठ मिलियन यूनिट हमको बिजली उत्पादन के लिए भी मिलेगा।
इससे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों के किसानों का लाभ होगा, उनकी खेती उपजाऊ होगी, उनकी आर्थिक स्थिति बढ़ेगी, हल्द्वानी की जनता को भरपूर आगे 50 साल तक का पेयजल भी मिलेगा और बिजली का उत्पादन भी होगा। लगभग 1730 करोड़ से ऊपर की ये 90-10 की योजना है, जिसमें 90 प्रतिशत केंद्र सरकार देगी और 10 प्रतिशत अंशदान उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड मिलकर के देंगे। इस प्रकार से यह उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के व्यापक हित में यह योजना है और यहाँ के उत्तराखंड को विशेष रूप से इसका अत्यधिक लाभ मिलेगा। यहाँ पर विकास का काम भी इस चूँकि बिजली भी मिलेगी और सिंचाई का भी काम होगा इस बांध के माध्यम से, तो उत्तराखंड के नागरिकों की आय में वृद्धि होगी, आर्थिक स्थिति में वृद्धि होगी, साथ साथ उत्तर प्रदेश के किसानों को भी लाभ मिलेगा। इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी जी ने व्यापक प्रयत्न किए हैं, हर बैठक में इस विषय को उठाया है और उनके प्रयत्न आज साकार हुए हैं। मैं इसके लिए आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को और अपने यशस्वी मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि उन्होंने उत्तराखंड की इस उन्नीस सौ पचहत्तर से चली आ रही मांग को आज पूर्ण करने की ओर एक और कदम आगे बढ़े। धन्यवाद।